डेट है आज की 19 दिसंबर 2020 और स्टार्ट करेंगे आज की हमारी आंसर राइटिंग। तो अभी तक हमने दो टॉपिक डिस्कस किए हुए हैं, जिसके अंदर में एक आता है बेसिक स्ट्रक्चर, दूसरा आता है अमेंडमेंट। ठीक है, जो हमारा फर्स्ट पार्ट है हमारे सिलेबस का, उसके अंदर में पेपर टू का सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं, उसके अंदर में हम क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन वाले टॉपिक की। तो आज हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक होगा इसके अंदर में वो आएगा topic historical underpinning and evolution. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और थोड़ा लंबा टॉपिक भी है ये, because इसके अंदर में आपको पता करना एक्चुअल में किस टाइप का क्वेश्चन आएगा वो थोड़ा डिफिकल्ट है। बट इसमें ऐसा नहीं कि हर साल आपको क्वेश्चन आ रहा है, कई बार दो तीन साल के बाद में क्वेश्चन देखने को मिलेगा, लेकिन इंपॉर्टेंट पार्ट है, ईजी पार्ट है अगर आपने अच्छे से प्रिपेयर करना है तो। तो इसके अंदर में हमारा एक तो नॉर्मल मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर में जो हम कवर करते हैं, रेगुलेटिंग एक्ट आ गया, इंडिपेंडेंस एक्ट आ गया, इनके अंदर में रेगुलेटिंग से इंडिपेंडेंस तक, इसके अंदर में हमारे पास में सेवनटीन थ्री का एक्ट आ जाएगा। ठीक है, आगे आगे आते हुए फिर एट्टी फोर का आ जाएगा, नाइन्टी थ्री का आ जाएगा। तो ऐसे हमारे पास में इंपॉर्टेंट एक्ट उनके बारे में इसके अंदर में हमें स्टडी करनी है। तो वो तो हमारा मॉडर्न हिस्ट्री से कवर हो जाता है। इसमें जो इंपॉर्टेंट एक्ट आएंगे हमारे, एक तो उन्नीस सौ नौ वाला, फिर उन्नीस सौ उन्नीस वाला, फिर नाइनटीन थर्टी फाइव, उन्नीस सौ पैंतीस वाला आ जाएगा। ठीक है, और इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट उतना इंपॉर्टेंट नहीं आता इसके लिहाज से, बट ये वाले एक्ट इंपॉर्टेंट आ जाते हैं जिनके अंदर में घुमा के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो इनको हमें कवर करना है। उसके बाद में कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के अंदर में जो डिबेट्स हुई उनके बारे में आपको घुमा के क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मीन्स उनका सहारा लेके ये पूछ सकते हैं कि ये वाला प्रोविज़न कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में अगर कोई प्रोविज़न आया तो वो उसके ऊपर मतलब क्या व्यूज़ थे डिफरेंट असेंबलीज़ के। जैसे आपसे पूछ लिया कि प्रियम्बल कॉन्स्टिट् प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल पास करने के लिए क्या लॉजिक था, किस तरीके से उसको लेके आए, तो हिस्टोरिक अंडरपिनिंग कैसे हुई, हमारे प्रियम्बल कैसे आया, फंडामेंटल राइट के बीच क्या डिबेट्स थी। बट ये इसके ऊपर मतलब अगर आपको ज़्यादा फोकस करने की आवश्यकता नहीं है, अगर आप करना चाहते हो तो आप इनको कवर कर सकते हो डिबेट्स को, बट ये काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाएगा। अगर इनको कवर ना भी करें तो भी मतलब कोई ज़्यादा चांस नहीं है। जैसे हंड्रेड परसेंट में इनके आने का चांसेस फाइव परसेंट आप मान सकते हो कि डायरेक्ट कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की डिबेट्स तो नहीं आएंगी, लेकिन क्वेश्चन इस टाइप से आएगा जिसके अंदर में ये हेल्प करेंगे आपको, तो ये किया जा सकता है इसमें। और सोर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो लक्ष्मीकांत से आपको कवर करने हैं, कहाँ से इसको लिया गया है, ठीक है, तो मेजोरिटी हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको हमने लिया नाइनटीन थर्टी फाइव के एक्ट से, उसके बाद में वेरियस कंट्री से जैसे यूके से और यूएस से मोस्टली कॉन्स्टिट्यूशन लिया, और उसके बाद में काफ़ी सारी कंट्रीज से हमारे द्वारा कॉन्स्टिट्यूशन लिया गया। उस समय जो भी कॉन्स्टिट्यूशन थे उन सबको स्टडी किया गया, उसके बाद इनको लिया गया। तो इसको आप कवर कर सकते हो किस किस कंट्री से हमने लिया, जो लक्ष्मीकांत के अंदर मेन मेन सोर्स है उनको कवर कर लो, उससे काम बन जाएगा। ठीक है, और इसके अंदर में नाइनटीन थर्टी फाइव का एक्ट उसको डिटेल से पढ़ना है, उसके अंदर में क्या प्रोविज़न थे वो सब चीज़ें। और इसी के अंदर आज का हमारा क्वेश्चन जो डिस्कस करेंगे वो होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। यहाँ पे एक बात बताना मैं भूल गया आपको, अगर आपको कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की डिबेट्स कवर करनी है तो एक तो आपको स्ट्रक्चर्ड फॉर्म के अंदर में जो एक्चुअल वेबसाइट होगी कॉन्स्टिट्यूशन वाली, उसके अंदर में मिल जाएगा। लेकिन वो काफ़ी लंबी डिबेट्स हैं, वो तो फालतू में टाइम वेस्ट करना है। तो आप constitution assembly debates for UPSC लिखोगे, उसके अंदर में आपको जो वेरियस आईएएस के लिए वेबसाइट वगैरह होती हैं, उसके अंदर में किसी ना किसी वेबसाइट के अंदर ये चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। तो जैसे बायजू वाली वेबसाइट के अंदर में आपको मिल जाएगा ये बायजू आईएएस, वहाँ पे ये वाली है। उसके अलावा और भी काफ़ी वेबसाइट हैं जहाँ पे आपको इनकी समरी वगैरह मिल जाएंगी, उनको कवर कर सकते हो अगर करना चाहो तो, नहीं करना चाहो तो छोड़ भी सकते हो, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये वाले तो मस्ट हैं और सोर्स ये भी आपको करना पड़ेगा। तो क्वेश्चन आया था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का ये फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन लेकर आता है। अब जो यूपीएससी का स्टैंडर्ड पैटर्न है क्वेश्चन पूछने का, वो एक टॉपिक देखते हैं, उसके बाद जो छोटा ग्रेजुएशन लेवल के ऊपर या दूसरे बच्चों वाले लेवल के ऊपर क्वेश्चन कैसे आते हैं उसमें पूछेंगे बताओ 1935 एक्ट के अंदर में क्या प्रोविज़न थे। लेकिन यूपीएससी का स्टैंडर्ड क्वेश्चन पूछने का ऐसा है, ये देखते हैं उसके अंदर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है जो उस पर्टिकुलर चीज़ को डिफाइन करती है। जैसे माल न्यूट्रिशन के ऊपर क्वेश्चन आएगा तो वो माल न्यूट्रिशन के पर्टिकुलर चीज़ पे जाएंगे जो कि स्पेसिफिक टारगेटेड चीज़ जो कि रिलेवेंट है। अब उसमें क्या रिलेवेंट है, उसमें ये रिलेवेंट है कि इंडिया के अंदर में कंडीशन ख़राब क्यों है, इतने टाइम से हम सरप्लस फूड उगा रहे हैं तो हमारी कंडीशन ख़राब क्यों है। वो आता है सेंट्रल आइडिया, उसके अराउंड आप पॉइंट को ज्वाइन करते हो। Same way government of India act के अंदर में पूछा गया है फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन, तो इसका जो सेंट्रल थीम था 1935 के एक्ट था, एक्ट का, वो यही था, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन बनाना है। इसके अंदर में बेसिकली जो हमारे नेशनलिस्ट मूवमेंट चल रही थी उनको इनके द्वारा तोड़ने के बारे में सोचा जा रहा था कि एक तरीके का फेडरल सिस्टम लेके आएंगे जिसके अंदर में हमारा जो लोकल बॉडीज़ होंगी, लोकल बॉडी मीन्स की जो स्टेट होंगी, प्रोविंसेस होंगी, उनको कुछ ज़्यादा पावर दी दी जाएगी और एक तरीके से जो कांग्रेस की गवर्नमेंट्स हैं, कांग्रेस जो पार्टी है, उनको हम वेरियस गवर्नमेंट में डाल देंगे, छोटी छोटी स्टेट में डाल देंगे और उनको हम मैनेज कर लेंगे, एडजस्ट कर लेंगे इनको, क्योंकि अगर इनको हमने पावर वगैरह दे दी तो पावर करप्ट कर देती है, उसके अंदर में इनको ललचा के हम थोड़ा बैलेंस कर सकते हैं। तो ऐसे प्रोविज़न बनाए जाएँ जिसके अंदर में थोड़ा बहुत इनको भी कुछ मिले। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के बाद में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज होती हैं, उसके बाद में ये वाला एक्ट उसमें से निकल के सामने आता है। उसके बाद जो वाइट पेपर आता है उसके अंदर में लिखा होता है क्या क्या राउंड टेबल में डिस्कशन हुई, और उसके बाद में ये एक्ट आता है। तो बेसिक इसमें बात ये थी कि हमने नेशनलिस्ट मूवमेंट को कमज़ोर करना है और उनको थोड़ा बहुत लॉलीपॉप पकड़ा देते हैं ताकि वो खुश रहें थोड़े समय के लिए। तो उसमें फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बोला गया कि उसके अंदर में कैसे प्रोविज़न डाले गए। अब फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन के क्या प्रोविज़न होते हैं? फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन में एक तो डिवीज़न ऑफ पावर, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, हमारा 1935 का एक्ट जो था ये काफ़ी बड़ा माइलस्टोन था डेमोक्रेसी के अंदर में, इसमें काफ़ी सारे हमें प्रोविज़न देखने को मिले और ये जो था इसने हमें फेडरल प्रोविज़न फ्रेमवर्क देखने को मिलता है इसके अंदर में। ट्रूअली फेडरल नहीं बोल सकते आप, लेकिन काफ़ी हद तक फेडरल देखने को मिलता है, जो कि हमने बाद में रेप्लिकेट भी किया, ठीक है। तो जैसे हमने ऑल इंडिया फेडरेशन एस्टेब्लिश करने के लिए बोला, जिसके अंदर हमने बोला सेंटर अलग होगा, और फेडरेशन का सिंपल मतलब क्या रहा है इसके अंदर में कि जो वेरियस गवर्नमेंट्स हैं उनको पावर मिल रही है कॉन्स्टिट्यूशन से डायरेक्ट।
ठीक है, वेरियस गवर्नमेंट्स हैं जिनको कॉन्स्टिट्यूशन से डायरेक्ट पावर मिल रही है। जैसे इंडिया में वेरियस स्टेट हैं, फिर सेंटर अलग है, उनको कॉन्स्टिट्यूशन से पावर मिलती है। तो वेरियस सेंटर ऑफ पावर देखने को मिले हुए हैं जो कि इंडिपेंडेंटली कॉन्स्टिट्यूशन से पावर डिराइव कर रहे हैं। ठीक है, तो वो आया फेडरेशन का कंसेप्ट। यहाँ पे बोला गया प्रोवाइड करवाया जाएगा establishment of all India federation. पूरे इंडिया लेवल के ऊपर जितनी भी प्रिंसली स्टेट और प्रोविंसेस होंगी उनको हम इस तरीके से डिवाइड करेंगे, सेंटर, फिर हमने नीचे प्रोविंसेस को डिवाइड कर दिया, उसी के साथ में प्रिंसली स्टेट आ जाएंगी। प्रोविंसेस मतलब वो जो ब्रिटिश इंडिया के अंदर आती थी और प्रिंसली स्टेट वो जो कि राजा महाराजाओं के अंदर थी, क्योंकि ब्रिटिशर ने पूरे इंडिया को कैप्चर नहीं किया था, उन्होंने कुछ को ऐसे छोड़ दिया था कि क्यों कैप्चर करना, आप हमारे लिए एलिजियंस शो करो, उससे आपका काम चल पड़ेगा। तो हम एक फेडरेशन बनाएंगे जिसके अंदर सेंटर, स्टेट इस टाइप की गवर्नमेंट हमारे द्वारा बनाई जाएगी, ऐसा बोला गया। लेकिन ये कभी भी पूरे तरीके से ऑल इंडिया फेडरेशन नहीं बन पाती because princely state इसको ज्वाइन नहीं करते। ठीक है, तो ये तो आपका मॉडर्न हिस्ट्री में कवर हो जाएगा। उसके अलावा इसमें जैसे हमारे पास में स्टेट वेरियस लिस्ट हैं, तीन लिस्ट हमारे पास प्रेजेंट में भी हैं, सेंट्रल लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। वैसे ही इसके अंदर में एक फेडरल लिस्ट, प्रोविंशियल लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट थी, जिसको हमने बाद में डायरेक्टली कॉपी कर लिया जैसे थे ये प्रोविज़न। ठीक है, उसके बाद जो रेजिडरी पावर बची जो इनके अंदर में नहीं लिखी, वो जा रही थी वाइस राय के पास में। ठीक है, ये यूपीएससी के अंदर क्वेश्चन आ चुका है टू थाउजेंड नाइनटीन के अंदर में, प्रीलिम के अंदर में किस में गई थी, तो ये तो आपको मॉडर्न हिस्ट्री में कवर करना है। और इसके बाद इनके अंदर बोला गया कि हमने पब्लिक सर्विस कमीशन जो कि जो सिविल सर्वेंट होंगे उनकी सिलेक्शन करेंगे, उसके लिए हम एक फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन बनाएंगे, मीन्स सेंट्रल लेवल पे बनाएंगे, स्टेट लेवल के ऊपर बनाएंगे और जॉइंट जो कि प्रेजेंट में भी हमें देखने को मिलते हैं। तो ऐसे कमीशन बनाए, बेसिकली सेंट्रल लेवल पे लेवल पे अलग कैडर होगा ऑफिसर का, स्टेट लेवल के ऊपर अलग होगा, तो इसी को बोला जाएगा फेडरेशन। अलग अलग सेपरेशन ऑफ पावर इनके अंदर में की जा रही है। फिर इसके अंदर में जो लेजिस्लेचर था उसके अंदर में भी हमारे पास में दो हाउस, सेंट्रल लेवल के ऊपर में दो हाउस होंगे। ठीक है, ये इसके अंदर में बोला गया था। और नीचे वाले हमारे जो प्रोविंसेस थी उनके अंदर में भी कुछ प्रोविंसेस के अंदर में दो हाउसेज होंगे। तो बेसिक बात यह है फेडरेशन के लिए कुछ प्रोविज़न थे। फिर रिटर्न लेवल के ऊपर था ये एक्ट, उसमें जो चीज़ें लिखी हुई थी, हालांकि इसको कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बोला जा सकता, ये तो सिर्फ एक नॉर्मल एक्ट था, लेकिन ये भी काफ़ी बड़ा एक्ट था जिसको आप एक तरीके का कॉन्स्टिट्यूशन भी मान ही सकते हो, रिटर्न डॉक्यूमेंट जो कि ब्रिटेन की पार्लियामेंट के द्वारा पास किया गया था। तो इसको एज अ रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन अगर आप समझो तो फेडरेशन का एक इंपॉर्टेंट करेक्टर होता है कि कॉन्स्टिट्यूशन आपका लिखा हुआ होना चाहिए, जो कि लक्ष्मीकांत में लिखी हुई है कौन कौन से प्रोविज़न फेडरेशन कहलाते हैं, तो वो चीज़ें आपको करनी है। ठीक है, और इसके अंदर में कंक्लूजन में आप लिख सकते हो, हालांकि जो ऑल इंडिया फेडरेशन थी वो कंप्लीट तरीके से बन नहीं पाई। ठीक है, जो मतलब इसमें फेडरल प्रोविज़न बोले गए थे वो कंप्लीट तरीके से बन नहीं पाए, लेकिन फिर भी आप इसमें मान सकते हो कि इसके अंदर में फेडरल हमारा करेक्टर था 1935 के एक्ट के अंदर में। और इसके अंदर में एक तो ऑल इंडिया फेडरेशन वो पिक्चर में नहीं आ पाई, दूसरा जो गवर्नर जनरल था उसके पास काफ़ी ज़्यादा पावर थी, तो वो मतलब किसी भी चीज़ को रोक सकता था, वो बॉस था इन सब चीज़ों के अंदर में। तो फेडरेशन जब आप बोलोगे कि ऑल इंडिया फेडरेशन आनी है तो उसके अंदर में आप एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट बनाओगे सेंट्रल लेवल पे, स्टेट लेवल के ऊपर, और एक डिवीज़न ऑफ पावर होगा। लेकिन यहाँ पे गवर्नर जनरल सुप्रीम था, वो किसी भी बिल को वीटो कर सकता था, यहाँ पे भी रोक सकता था, और यहाँ पे जो गवर्नर उनके द्वारा अपॉइंट किए थे स्टेट लेवल पे, वो भी इस तरीके के वीटो का काम कर सकते थे। तो इसके अंदर में यही सब चीज़ें थी, ये आपको डिटेल के अंदर में पढ़ना पड़ेगा, because जो मैंने अभी समझाया उसमें तो आपको 1935 का एक्ट समझ नहीं आएगा, कॉम्प्लिकेटेड है, तो ये तो मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर कवर करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो उसके अंदर मैं कवर करना, अगर अभी मान लो इतनी चीज़ें समझ नहीं भी आ रही, आप फर्स्ट टाइमर हो, ये चीज़ें समझ नहीं भी आ रही, तो इनको देखते रहो साथ साथ के अंदर में, और जितना सिलेबस हो सकता है उतना कवर कर लो, और बाद में पाँच छः मंथ बाद जब सिलेबस कंप्लीट हो जाए उसके बाद में फिर से वीडियो को देख लेना, तो आपका काम बन जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.